नमस्कार, आज है 14 दिसंबर, मैं हूं मीनम और शुरू करते हैं हमारा आज का एमसीक्यू सेशन। हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है World Cup hero Paolo Rossi passed away, he was from which country? विश्व कप के हीरो पॉलो रोसी का निधन हो गया है, वह किस देश से हैं? और हमारे जो ऑप्शंस हैं वो हैं इटली, ब्राज़ील, स्पेन या फिर नन ऑफ the above. अगर हम इनकी बात करें तो इनके बारे में एक चीज़ आप जान लीजिए, इन्होंने 1982 का जो वर्ल्ड कप था, फुटबॉल वर्ल्ड कप था, उसमें छः गोल्स किए थे और ये एक उपलब्धि है इनकी। इसके अलावा एक और चीज़, ये एक ही साल में इन्होंने वर्ल्ड कप भी जीता था। उसके बाद आप जानते होंगे गोल्डन बूट जो मिलता है फुटबॉल में, ठीक है, इन्हें गोल्डन बूट मिला था, गोल्डन बॉल मिला था और एक और होता है आपका बेलन ऑर्डर, बेलन डीओर, ठीक है, ये तीनों ही खिताब इन्होंने एक ही साल में जीते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। Which bank joined hands with ICICI Prudential for bank assurance partnership? Bank assurance भागीदारी के लिए आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के साथ किस बैंक ने हाथ मिलाया है? हमारे ऑप्शंस हैं ICICI bank, RBL bank, Axis bank या फिर नन ऑफ the above. देखिए, बैंक इंश्योरेंस की बात करें, जब बैंक इंश्योरेंस प्रोडक्ट सेल करता है तो अपने बैंक के थ्रू, तो उसे बैंक इंश्योरेंस कहा जाता है। ठीक है, इस अरेंजमेंट में बैंक क्या करता है, एक इंश्योरेंस कंपनी के साथ टाई अप करता है और अपने क्लाइंट्स को जो इंश्योरेंस कंपनी के इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स होते हैं उन्हें सेल करता है। इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अगर हम एक्सिस बैंक की बात करें, ये इसका ऑप-, ये इसका सही ऑप्शन नहीं है। बहरहाल आप जानते हैं कि एक्सिस बैंक तीसरा लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक है कहाँ पे, भारत में, जिसका कि हेडक्वार्टर मुंबई में सिचुएटेड है और इसके एमडी और सीईओ का नाम है अमिताभ चौधरी। ठीक है, इसके अलावा अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका आरबीएल बैंक। ठीक है, और इसने कोलैबोरेट किया है किसके साथ, आईसीआई प्रूडेंशियल के साथ फॉर बैंक इंश्योरेंस पार्टनरशिप या फॉर प्रोवाइडिंग बैंक अश्योरेंस, जो कि आपकी जो 398 ब्रांचेस हैं आपकी आरबीएल ब्रांचेस की अक्रॉस आपकी 28 स्टेट जो इंडिया में है, वहाँ पे ये प्रोडक्ट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा अगर हम आरबीएल बैंक की बात कर लें, देखिए इसका जो कंस्ट्रक्शन ईयर है वो 1943 है और ये कंस्ट्रक्ट हुआ था under India Companies Act 1913 RBL bank limited. इसके जो सीईओ हैं उनका नाम है विश्वर आहूजा, ठीक है। आरबीएल बैंक का जो हेडक्वार्टर है मुंबई है, लाइक एक्सिस बैंक वो भी वहाँ पे मुंबई में सिचुएटेड है और इसकी टैगलाइन है अपनों का बैंक, ठीक है। और ये पहले इसका नाम क्या था, रत्नाकर बैंक लिमिटेड। देखो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, रत्नाकर बैंक लिमिटेड इसे कहते थे आरबीएल बैंक को पहले। इसके अलावा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की अगर हम बात करें तो 2001 से इसने वर्क करना शुरू किया है, ठीक है। और इसका जो हेडक्वार्टर है मुंबई में, यानी तीनों का, एक्सिस बैंक, आरबीएल बैंक और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, तीनों का ही मुंबई में हेडक्वार्टर है, ठीक है। और इसके जो सीईओ हैं उनका नाम है एन एस कानन, ठीक है। तो ये देखिए सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। आगे बढ़ते हैं हम, हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, PM Narendra Modi addresses International Bharati Festival 2020 virtually. It was organised by Vanavali Culture Centre in which city? PM Modi ने राष्ट्रीय भारती महोत्सव 2020 को संबोधित किया है। ये वनावली संस्कृति केंद्र किस शहर में आयोजित किया गया था? ऑप्शन है लखनऊ, तेलंगाना, चेन्नई या नन ऑफ द अबव। जानते हैं वर्चुअली ये ऑर्गेनाइज किया गया है मोदी जी के द्वारा। इसका जो सही उत्तर है वो है आपका चेन्नई, ठीक है। चेन्नई में आपका वन थर्टी एट्थ बर्थ एनिवर्सरी किसकी, महाकवि हैं आपके सुब्रमण्यम भारती, ठीक है, सुब्रमण्यम भारती, इनके वन थर्टी एट एनिवर्सरी पे ये किया गया है। ये राइटर हैं, पोएट और जर्नलिस्ट हैं तमिलनाडु के। इसके अलावा भारती अवार्ड भी दिया है मोदी जी ने, किसको, सेनी विश्वनाथन, ठीक है, सेनी विश्वनाथन को अवार्ड दिया है। कौन सा, भारती अवार्ड से सम्मानित किया है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। What is the objective of I W I S twenty twenty, ठीक है। इसकी अगर हम बात करें तो हमारे जो ऑप्शंस हैं वो हैं, आपको बताना है I W I S twenty twenty का उद्देश्य क्या था। Comprehensive management of rivers and water bodies, comprehensive and holistic management of rivers and water bodies, comprehensive analysis and holistic management of rivers and water bodies. देखिए इसका जो सही उत्तर है वो है आपका सी ऑप्शन, जिसे हम कहेंगे comprehensive analysis and holistic management of rivers and water bodies, या नदियों और जल निकायों का व्यापक विश्लेषण और समग्र प्रबंधन, ठीक है। तो इसकी अगर हम बात करें इस क्वेश्चन की, तो अभी हाल ही में पांचवा जो आपका वाटर इम्पैक्ट समिट, ठीक है, आई डब्ल्यू आई एस का फुल फॉर्म क्या है, इंडियन, माफ़ कीजिएगा, इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट, ठीक है, जो कि 10 दिसंबर से चालू हो गया है। और इसे इनॉग्रेट किसने किया है, नाम पता होना चाहिए आपको, रतन लाल कटारिया, जो कि वाटर मिनिस्टर हैं, जल शक्ति मिनिस्टर हैं, स्टेट जल शक्ति मिनिस्टर स्टेट हैं, ठीक है। गजेंद्र सिंह हैं आपके वो जल शक्ति यूनियन मिनिस्टर। इसके अलावा अगर हम इसकी बात करें तो ये जो मिशन है इसे ऑर्गेनाइज किया है national mission for clean Ganga, ठीक है, एनएमसीजी ने, और आपका Ganga river basin management and studies, इन दोनों ने मिलके ये ऑर्गेनाइज किया। और एक चीज़ और जान लीजिए इसमें, इसका थीम, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन आते ही हैं, तो उसका थीम जो है वो है अर्थ Ganga river conservation synchronise development. इसको कहेंगे अर्थ गंगा नदी संरक्षण या और समन्वित विकास। फिर से बोल देती हूँ, अर्थ गंगा नदी संरक्षण समन्वित विकास, रिवर कंजर्वेशन सिंक्रोनाइज डेवलपमेंट। चलो चलिए अगले क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा क्या है। हमारा अगला क्वेश्चन है dash becomes India's first UT to be declared hundred percent organic. Hundred percent organic घोषित होने वाला भारत का पहला यूटी, इसे हम यूनियन टेरिटरी कहते हैं, वो बन गया है। हमारे जो ऑप्शंस हैं वो हैं आपका Lakshadweep, Ladakh, Puducherry and none of the above. इसकी देखो अगर हम बात करें तो सही उत्तर है आपका लक्षद्वीप, मैं आपको पहले बता देती हूँ। और ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक कंसिडर कर दिया गया है यूटी से, बिकॉज यहाँ पे सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स और जो पेस्टिसाइड्स है हम उनका यूज बिना उसके इस्तेमाल के आपका ये फार्मिंग एक्टिविटीज़ या जो कृषि की जो एक्टिविटीज़ हैं उन्हें पूर्ण किया जाता है और इसे ऑर्गेनिक बना दिया है यूटी ने इस एक्टिविटी की वजह से। आगे हम दो चार चीज़ें ज़रा लक्षद्वीप के बारे में जान लें। देखिए लक्षद्वीप भारत का सबसे छोटा यूटी है, पहली चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और it is a group of thirty six islands, इसमें छत्तीस आइलैंड्स का समूह है ये, जिसमें बारह एटॉल, तीन रीफ्स, पांच सबमर्ज बैंक्स है और दस इनहाबिटेड, यानी जहाँ पे लोग रहते हैं। ये जो दस इनहाबिटेड है मैं उनके नाम भी आपको बता देती हूँ, बताने का रीज़न क्या है मैं वो भी बता दूँगी। कावारत्ती, आगती, एडमिनी, अदमत, किल्तन, ठीक है, चिल चितलत, बित्रा, एंड्रोथ, कालापानी, मिनिकॉय। अब देखिए इनमें से आपको भी याद होगा कावारत्ती एक कॉर्वेट है जिसे अभी हाल ही में आपकी भारतीय नौसेना ने कमीशन किया है। कहाँ पे? विशाखापट्टनम, जो उसका ईस्टर्न नेवल कोस्ट है, विशाखापट्टनम ईस्टर्न नेवल कोस्ट है किसका? इंडियन नेवी का, वहाँ पे कावारत्ती कॉर्वेट को किया है, ठीक है। इसके अलावा किल्तन, किदमत, ये सभी कॉर्वेट्स हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने ये नाम भी आपको बताए हैं। और ये सब क्या है? इनहैबिटेड आइलैंड्स हैं किसके? लक्षद्वीप के। इसके अलावा अगेन लक्षद्वीप की कैपिटल कावारत्ती है। लक्षद्वीप के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं उनका नाम है प्रफुल्ल खोदा पटेल, ठीक है, ये भी पता होना चाहिए आपको। प्रफुल्ल पटेल अभी साइमल्टेनियसली आपका दादरा और नगर हवेली और दमन एंड दीव, ये दोनों भी यूटीज़ हैं, इनके भी एडमिनिस्ट्रेटर हैं, ठीक है। और उन्होंने ये चार्ज कब लिया है? 5 दिसंबर 2020 को। चलो आगे आ जाओ, आगे क्या कहता है हमारा question, which telecommunications company launches world's first satellite based narrow LOT network? किस दूर संचार कंपनी ने विश्व का पहला सैटेलाइट आधारित नैरो बैंड नेटवर्क लॉन्च किया है? वोडाफोन, जियो, बीएसएनएल या फिर नन ऑफ द अबव. इसका अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो सही उत्तर क्या है? बीएसएनएल है। बीएसएनएल ने पार्टनर किया है किसको? स्काइलोटेक, स्काइलोटेक को पार्टनर किया है, जिसे हम स्काइलो भी कहेंगे, ठीक है। तो इसके साथ पार्टनरशिप की, ये क्या है आपका? एक global money machine connectivity solution company है। और क्या लॉन्च किया है? एन बी एल ओ टी, ठीक है, narrow band internet of things, ठीक है, फिर से बोल देती हूँ, narrow band internet of things. और ये पहला दुनिया का इनिशिएटिव है N B internet of things जिसको कहेंगे। और आपका अगर हम बीएसएनएल की बात करें तो बीएसएनएल का जो हेडक्वार्टर है, आई थिंक आई थिंक नहीं, it is situated in New Delhi. BSNL का जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में सिचुएटेड है। और इसके जो चेयरमैन हैं बीएसएनएल के, उनका नाम है प्रवीण कुमार पुरवार, ठीक है। तो पता होना चाहिए ये सब चीज़ें भी आपको, सिर्फ को, जो न्यूज़ है उसी पे ध्यान नहीं देना, और भी चीज़ें भी देखनी है आपको। अगला question, what is the theme of this year's international universal health coverage day? इस वर्ष के अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज का विषय क्या है? चलिए देख लेते हैं। हेल्थ फॉर ऑल, दूसरा है protect everyone, health for all protect everyone. इसका जो सही उत्तर है उसको जानने से पहले आप जान लीजिए, जो इंटरनेशनल यूनिवर्सल हेल्थ डे होता है वो कब होता है? 12 दिसंबर होता है। यूनाइटेड नेशन से इसे 12 दिसंबर को घोषित किया है। इसके अलावा इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है आपका C option, which is international universal health coverage day का जो हम कहेंगे क्या theme, health for all protect everyone. और ये जो थीम है ये रिफ्लेक्ट करता है आपका जो कोविड नाइन्टीन क्राइसिस है उसको एंड करने का और बिल्ड करने के लिए सेफर और हेल्दियर फ्यूचर। आगे बढ़ते हैं। Which state government launches launch the second edition of its flagship Eco Treat program Eco Tree 2020 at 5 locations? किस राज्य सरकार ने अपने प्रमुख इको ट्रीट कार्यक्रम के दो संस्करण इको ट्री 2020 को 5 स्थानों पर लॉन्च किया है? हमारे ऑप्शन हैं पंजाब, असम, झारखंड और उड़ीसा। इसकी अगर हम बात करें इस क्वेश्चन की तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका उड़ीसा है। और इसे लॉन्च किया है जिन 5 स्थानों पे वो हैं आपके कोणार्क, फिर भितरकनिका, दरगिंगीबादी, डेरिंग बड़ी और हीराकुड, हीराकुड डैम आप जानते हैं, ठीक है, और सतकोसिया।
सातोकोसिया, यानी हीराकुड डैम आपका कहाँ है? उड़ीसा में है। और ये सब आपका 28 फरवरी 2021 से ओपन हो जाएगा फॉर टूरिस्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कहता है? हमारा अगला क्वेश्चन कहता है India along with which country held fifth bilateral meeting और meeting on drug control cooperation virtually. Bharat ने किस देश के साथ ड्रग कंट्रोल कोऑपरेशन पर पांचवी द्विपक्षीय आपकी जो बैठक है वो आयोजित की है? ठीक है, ऑप्शंस है हमारे म्यांमार, वियतनाम, श्रीलंका और नेपाल। आ, इसके जो सही उत्तर है वो है आपका first option which is Myanmar. और ये ड्रग कंट्रोल कोऑपरेशन हेल्ड हुआ है वर्चुअली, जिसके तहत हमारा भारत का जो नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो है उसने पार्टिसिपेट किया है और जो वहाँ का central committee on drug abuse control है म्यांमार का, उसने पार्टिसिपेट किया है। भारत को प्रतिनिधित्व किया है किसने? राकेश अस्थाना ने। ठीक है, जो कि कौन है? जो कि एनसीबी के अध्यक्ष हैं राकेश अस्थाना, जिन्हें हम डीजी भी कहेंगे, डायरेक्टर जनरल हैं। इसके अलावा अगर हम म्यांमार की बात करें तो म्यांमार को रिप्रेजेंट किया है ब्रिगेडियर जनरल विन नाइंग ने। ठीक है, विन नाइंग ने, जो कि कमांडर हैं drug enforcement division cum joint secretary हैं central committee for drug abuse के। ठीक है, तो इस तरह की चीज़ें पता होनी चाहिए आपको। अगला क्वेश्चन क्या कहता है देखो, हाँ हमारा अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Which country becomes fourth Arab state to normalize relations with Israel this year? कौन सा देश इस साल इजराइल के साथ संबंधों को सामान्य करने वाला चौथा अरब देश बन गया है? देखिए इस साल अगर हम बात करें तो अभी हाल ही में सूडान ने रिकग्नाइज़ किया था किसको? इज़राइल को। और अभी जो अभी जो स्टेट है, चौथा स्टेट जो बन गया है वो है मोरक्को। तो सूडान था, अभी फिर मोरक्को हो गया है, तो ये चौथा स्टेट बन गया है। इसके तहत आपका जो यूएसए है उसकी पहल से ये ये हुआ है। और आपका जो अगर और स्टेट्स की बात करें तो वो है आपका यूएई, बहरीन, सूडान और अब मोरक्को हो जाएगा। ठीक है, इसके तहत ये इस साल में चौथा देश है और वैसे आपका ये छठा देश है। छठा देश कैसे? क्योंकि इससे पहले आपका इजिप्ट, और जॉर्डन, हाँ इजिप्ट और जॉर्डन, इन दो देशों ने भी इसे रिकग्नाइज़ किया है। एब्राहम कॉर्ड, ठीक है, इन्होंने अब्राहम कॉर्ड एक पीस डील है जिसे साइन किया था और इसके तहत आपका रिकग्निशन प्रोवाइड किया गया है इसराइल को। तो टोटल कितनी कंट्रीज़ हो गई? छः हो गई हैं। इस वर्ष चार देशों ने किया है, यूएई आपका, बहरीन, सूडान और अब मोरक्को हो गया, और उससे पहले आपका इजिप्ट और जॉर्डन। देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ है और इससे रिलेटेड एक वीडियो भी है मेरा, आप उसे देख सकते हैं। अगला question, after UK which country approves Pfizer corona vaccine? UK के बाद कौन सा देश फाइज़र के के कोरोना वैक्सीन को मंजूरी देता है? देखिए ऑप्शन है हमारा Canada, USA, Japan, none of the above. Canada Justin Trudeau अभी आपके काफ़ी न्यूज़ में चल रहे हैं। यूएसए नई न्यू प्रेज, आपके प्रेसिडेंट बन गए हैं जो बाइडन। और जापान की बात करें तो जापान ने अभी बुलेट ट्रेन के लिए भारत के साथ एक करार किया है। इसके अलावा अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो इसका सही उत्तर है आपका कनाडा, ठीक है। और कनाडा से पहले यूके ने इसे अप्रूवल दे दिया था। इसके तहत कनाडा में जो 16 वर्ष के आयु से ऊपर लोग हैं उन्हें ये वैक्सीन प्रोवाइड की जाएगी होपफुली अगले हफ्ते से। तो ये था हमारा आज का सेशन। हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा आप मुझसे जुड़ सकते हैं on my channel Meenam Singh official. मिलते हैं हमारे अगले सेशन में। टिल देन स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।